अगर आप भी ऐसा ही कुछ गलती कर रहे हो तो आपका Facebook Page का Ads on Reels और In stream ads enable नहीं होगा। In stream ads का क्राइटेरिया 5000 followers और 60000 वॉच टाइम कंप्लीट होने के बाद भी सेटअप भी ऑप्शन आ जाएगा, लेकिन वो अप्रूव नहीं होगा। अगर आप भी ऐसा ही कुछ गलती कर रहे हो तो आपके साथ भी ऐसा ही होगा। क्राइटेरिया कंप्लीट होने के बाद अगर आप भी ऐसा कुछ गलती करोगे तो मोनेटाइजेशन पर भेजने से कुछ नहीं होगा। तो आपको ऐसा कुछ गलती नहीं करना है। अगर आप अपना Facebook Page या profile को Monetize करवाना चाहते हो तो आपको ऐसा कुछ गलती नहीं करना चाहिए। इस video पर जो जो गलती के बारे में मैं डिटेल्स में बात करने वाला हूँ वो सब आपको जानना ही होगा। बिना जानकारी के अगर आप Facebook Page पर काम कर रहे हो, फेसबुक Profile पर काम कर रहे हो, तो आप गलती कर रहे हो। जानकारी पहले लो, उसके बाद काम करो। वो सब गलती क्या है और मोनेटाइजेशन में भेजने से पहले आपको क्या करना चाहिए, ये सब चीज़ों के बारे में इसी video पर डिटेल्स में बात करने वाला हूँ। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो video को शुरू से अंत तक बिना स्किप किए देखो। स्किप करके देखोगे तो लॉस आपका ही होगा। हेलो दोस्तों, मैं हूँ सिद्धार्थ और आप लोग देख रहे हो Techwala. तो चलिए शुरू करते हैं। Facebook In stream ads का क्राइटेरिया कंप्लीट करने के बाद Ads on Reels का मोनेटाइजेशन ऑन हो जाते हैं। In stream ads का क्राइटेरिया जो है सबसे बेसिक क्राइटेरिया 5000 followers और 60000 वॉच टाइम, साथ में लाइव इन एलिजिबल कंट्री और no policy issue. Last 30 days में 5 एक्टिव वीडियोस आपको चाहिए आपका page या profile पर, तब जाके In stream ads पर आप अप्लाई कर पाओगे, सेटअप का ऑप्शन आएगा। लेकिन तब तुरंत ही आपको वहां पर अप्लाई नहीं करना चाहिए, सेटअप का ऑप्शन को एनेबल नहीं करना चाहिए। लेकिन कुछ कुछ Facebook Page या profile पर क्या हो रहा है, आपके पास सेटअप का ऑप्शन नहीं आएगा, ऑटोमेटिकली वो फेसबुक के पास अप्लाई हो जाएगा। तो उस समय आपको क्या करना चाहिए, जब आपका क्राइटेरिया नज़दीक है यानी कि कंप्लीट हो जाएगा एक दो दिन के अंदर, उस समय आपको क्या करना चाहिए। नंबर वन, आपका जो भी कंटेंट है आपका Facebook Page और profile को पहले एक बार वेरीफाई कर लो, समय ले लो, चाहे एक दिन कंटेंट बंद ही कर लो, एक दो रील्स अपलोड करके Facebook Page को रेस्ट दे दो। उस समय आपको अपना Facebook Page या profile को एक बार रिव्यू करना होगा। वहाँ पर डुप्लीकेट रील्स है या वहाँ पर डुप्लीकेट वीडियोस है, फोटोस है, ऐसा कुछ कंटेंट है जो आपका Facebook Page को वायलेट कर सकते हैं, आपको चेक करना होगा। अगर वहाँ पर पॉलिसी इशू है, आपका क्राइटेरिया कंप्लीट होने वाला है लेकिन वहाँ पर पॉलिसी इशू है, पार्टनर मोनेटाइजेशन पॉलिसी या कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी इशू है, तब आपको वहाँ पर अप्लाई नहीं करना चाहिए। तो जब आप अपना Facebook Page और profile को वेरीफाई करोगे उस समय आपको पुराना जो कंटेंट है जहाँ पर प्रॉब्लम हो सकता है उस कंटेंट को आपको डिलीट करना चाहिए। अगर फुल्ली डाउट है तो सब कंटेंट को डिलीट कर सकते हो, वहाँ से आपका मोनेटाइजेशन का जो वॉच टाइम है वो घटेगा नहीं। जब आपका टाइम घटेगा यानी कि जब उसका लास्ट 60 डेज का टाइम कंप्लीट हो जाएगा उस समय वॉच टाइम घटता है, वरना वीडियो या कंटेंट डिलीट करने से, रील्स डिलीट करने से आपका वॉच टाइम घटेगा नहीं। तो डाउट है तो पूरा कंटेंट ही डिलीट कर लो और मोनेटाइजेशन पर भेजने से पहले लाइव कर लो, अपना प्रूफ दे दो, अपना प्रेजेंस दे दो कि आप एक ओरिजिनल क्रिएटर हो, आप सच में हो, इस दुनिया में आप बिलोंग करते हो, यानी कि आप जिंदा एक पर्सन हो, आप कोई बॉट नहीं हो, कोई मशीन नहीं हो। तो आपको उस समय अपना प्रूफ देने के लिए लाइव करना होगा। नंबर टू, आपको वहाँ पर चेक करना होगा जहाँ पर जो प्रोफेशनल डैशबोर्ड है वहाँ पर जाके रिकमेंडेशन पर चेक करना होगा, वहाँ पर कुछ पॉलिसी इशू, कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है फेसबुक पर, रिकमेंडेबल, नॉट रिकमेंडेबल या ग्रोथ एट रिस्क करके कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है, उस समय आपको वो चेक करना होगा। वो एक प्रकार का कॉपीराइट स्ट्राइक होता है। अगर वो कॉपीराइट स्ट्राइक आपके Facebook Page पर शो हो रहा है तो उसके डिटेल्स के बारे में आपको पता चलेगा। उसका डेस्कटॉप मोड जो है, जिस अकाउंट से आप उस page को बनाए हो या profile, डायरेक्टली वहाँ पर जाओ और profile का डैशबोर्ड से आपको उसका डिटेल्स के बारे में पता चलेगा। मोबाइल फेसबुक वर्जन से आपको उसके बारे में डिटेल्स पता नहीं चलेगा, समथिंग वेंट रॉन्ग करके कुछ शो होगा। तो उसका डिटेल्स पाने के लिए आपको कंप्यूटर से आपका Facebook Page या profile को ओपन करना होगा। जैसे मोबाइल पर प्रोफेशनल डैशबोर्ड पर जा रहे हो, उसके बाद रिकमेंडेशन पर जा रहे हो, चेक कर रहे हो आपका profile पर कुछ प्रॉब्लम है, वैसे ही डेस्कटॉप मोड ओपन करके वहाँ पर चेक कर सकते हो कितना दिन शो हो रहा है। मिनिमम 90 डेज तक वो प्रॉब्लम रहता है। बेसिकली वो 90 डेज तक रहता है। अगर आपका सिचुएशन कुछ अलग है तो वो जाने के बाद ही आप वहाँ पर अप्लाई करो, वरना आपका वो जो काम आपने किया, जो हार्ड वर्क आपने किया, सब पानी में बह जाएगा। यानी कि आपका अप्रूव नहीं होगा तो वहाँ से आप कमाई नहीं कर पाओगे। बार बार करने से वो डिसेबल भी हो सकता है, आपका page पर कोई भी कंटेंट अपलोड भी नहीं होगा। तो दोस्तों number three, live in eligible country policy issue जो भी होगा वो आपको तो In stream ads पर वो उसको ग्रीन टिक तो करना ही होगा, उसके साथ साथ आपका हर एक क्राइटेरिया को कंप्लीट करना होगा। वो जब कंप्लीट हो जाएगा तब Ads on Reels को आपको मुफ्त में मिल जाएगा। लेकिन अगर वो सब क्राइटेरिया पर कुछ दिक्कत है, कुछ प्रॉब्लम है उस सिचुएशन में, तो आपको Ads on Reels मिलेगा नहीं और उसके लिए फिर आपको एक महीना वेट करना होगा। आपको डेट देगा, इस टाइम के लिए आप यहाँ पर अप्लाई नहीं कर पाओगे। आपने लास्ट कब अप्लाई किया था वो शो होगा और नेक्स्ट कब अप्लाई कर पाओगे उसका भी ऑप्शन शो होगा। और ये चेक करने के लिए आपको फिर जाना होगा Facebook Page और profile का डेस्कटॉप वर्जन पर और वहाँ पर पॉलिसी इशू पर जाके आप चेक कर सकते हो आपका क्या अप्रूव नहीं हुआ और उसको कब अप्लाई कर सकते हो। नंबर फोर, अगर आपके Facebook Page पर कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जिस अकाउंट से, जिस profile से आप Facebook Page को बनाया हो या आपका Facebook Page जिस profile के साथ कनेक्टेड है उस profile का भी प्रोफेशनल डैशबोर्ड पर जाके आपको रिकमेंडेशन पर चेक करना होगा या उसके डिटेल्स के बारे में चेक करना होगा। वहाँ पर कुछ पॉलिसी इश्यू तो नहीं है या वहाँ पर कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है, वहाँ पर एलिजिबल कंट्री सब कुछ ठीक तो है ना, तो ये सब चेक करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर profile पर कुछ प्रॉब्लम है तो तब भी वो रिजेक्ट हो सकते हैं।
ऐसा हो रहा है, ये हकीकत है, ये कोई सपना नहीं है। तो सब कुछ चेक करने के बाद ही आपको अप्लाई करना होगा। अगर उस profile पर कुछ प्रॉब्लम है, उस सिचुएशन में उस समय आपको अपना page को दूसरे अकाउंट पर शिफ्ट करना होगा जिस profile पर कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपका Facebook Page बहुत ही प्यारा है तो नया profile बना लो, ओरिजिनल profile बना लो, वहाँ पर आपका Facebook Page को सेंड कर दो। बेसिकली प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन जब पे आउट अकाउंट को ऐड करने जाओगे तो वहाँ पर आपका profile पिक्चर भी चेक होगा, तो उस समय आपको ओरिजिनल profile का ज़रूरत है जहाँ पर कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो पे आउट अकाउंट ऐड करने समय या नया Facebook Page को मोनेटाइजेशन के लिए भेजने से पहले एक profile को ज़रूर बना लो जो ओरिजिनल है, जहाँ पर कुछ प्रॉब्लम नहीं है। नंबर फाइव, अगर आपका रील्स डुप्लीकेट है या वहाँ पर कुछ वाटरमार्क है या वहाँ पर वो जो रील्स आप अपलोड कर रहे हो उसका क्वालिटी बहुत ही ख़राब है, साउंड क्वालिटी बहुत ही ख़राब है, पिक्चर क्वालिटी बहुत ही ख़राब है और उसका क्वालिटी ही नहीं है, सब कुछ बेकार है, तो उस सिचुएशन में आपको Ads on Reels का ऑप्शन नहीं मिलेगा, आपको Ads on Reels से कमाई करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो उस सिचुएशन में आपको अच्छा खासा रील अपलोड करना होगा। फेसबुक कह रहा है अगर आप रील्स पर काम करना चाहते हो तो आपका कंटेंट ओरिजिनल होना चाहिए, आपका कंटेंट का साउंड क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी अच्छा होना चाहिए, आपका कंटेंट किसी थर्ड पार्टी ऐप से डाउनलोडेड होगा तो नहीं चलेगा। अगर आपके रील्स के अंदर कुछ क्रिएटिविटी नहीं है तब भी नहीं चलेगा। तो Ads on Reels से कमाना है, ज़्यादा कमाना है, थोड़ा बहुत नहीं, ज़्यादा कमाना है, तो आपको ओरिजिनल रील्स अपलोड करना होगा। तो ये सब के लिए एक बोनस टिप मैं देना चाहूँगा। फेसबुक का जो कंटेंट है वो इंस्टाग्राम पर भी रिकमेंड होते हैं और जो इंस्टाग्राम का कंटेंट है वो फेसबुक पर भी रिकमेंड होते हैं। तो अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ चाहिए या दोनों जगह से ही आपको कमाना है तो आपका Facebook Page के साथ इंस्टाग्राम अकाउंट को भी ऐड कर लो, दोनों को लिंक कर लो। जो रील्स आपका फेसबुक पर अपलोड होगा वो इंस्टाग्राम पर भी अपलोड होगा, दोनों जगह से ही आपको व्यूज़ मिलेगा। अगर आप डुप्लीकेट कंटेंट अपलोड करके अपना वॉच टाइम या फॉलोअर्स को कंप्लीट किए हो तो मोनेटाइजेशन में भेजने से पहले सब कुछ को डिलीट कर देना, ओरिजिनल कंटेंट अपलोड करना और धीरे धीरे करके अपना Facebook Page को ग्रो करवा लेना। तो ये सारे चीज़ों को आपको याद रख के ही काम करना होगा। अगर गलती करोगे तो बार बार करने से आपका page profile Monetize नहीं होगा। फेसबुक या यूट्यूब के बाहर भी अगर आप पैसा कमाना चाहते हो तो उसके लिए आपको मिलियनर ट्रैक पर ज्वाइन करना होगा। मिलियनर ट्रैक क्या है, वहाँ पर कैसे ज्वाइन किया जाता है, बिना इन्वेस्टमेंट में कैसे कमाया जाता है, सब कुछ मैं उसी वीडियो पर बता चुका हूँ। तो मिलियनर ट्रैक वाला वीडियो आप भी देख लो, ज्वाइन करना चाहते हो तो ज्वाइन कर लो, पैसा कमाते रहो। फेसबुक रिलेटेड टिप्स अपडेट्स पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और अगर आप फेसबुक पर इस वीडियो को देख रहे हो तो Facebook Page को फॉलो कर लो नए नए वीडियो को देखने के लिए। Thank you so much.